Welcome to our channel dosto. आज हम aline kurti cutting और स्टिचिंग करेंगे, जिसमें हम बलून स्लीव बनाएंगे विथ CUFF. यहाँ पे हम CUFF बनाएंगे और इसमें बटन की पैटर्न करेंगे, वी नेक रखेंगे और इस तरह का मेज़रमेंट है। अगर आपका मेज़रमेंट भी सिमिलर है तो आप मुझे फॉलो करके बना सकते हो। ये इसका fabric है और इसमें हम कॉटन इनर का यूज़ करेंगे। दोस्तों चैनल पे नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर अच्छी लगती है तो लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों तो सबसे पहले आपको इनर को सेट कर लेना है इस तरह से। ये आप देख सकते हो, ये मैंने डबल लेयर यहाँ पे सेट कर लिया है। बैक साइड पे हम जिप लगाएंगे तो ये इसका मैंने मार्जिन इस तरह से रखा है नीचे के लेयर में, और यहाँ से दोनों को स्ट्रेट कर दिया है, इन्हें दोनों को एक लेवल पे कर दिया। और यहाँ पे जहाँ तक हम कमर के नीचे तक चेन लगाएंगे तो इस तरह से आपको इसका एक्स्ट्रा चेन के लिए मार्जिन छोड़ना है, सिलाई मार्जिन। अगर आपको इस तरह से कटिंग में दिक्कत आ रही है तो आप एक एक लेयर करके भी कटिंग कर सकते हैं। पहले एक लेयर बैक का कटिंग, फ्रंट का कटिंग कर ले और फिर इस तरह से रख के आप बैक का कटिंग कर ले। लेकिन मैं इस तरह से कटिंग करता हूँ, दोनों लेयर साथ में सेट कर दिए। तो इस तरह से आपको सेट कर लेना है अच्छे से, इसको प्रेस करके, और उसके बाद इस पर हम अब मार्किंग करेंगे। इस तरह से मेजर टेप को रख लेना है। पहले शोल्डर की लाइन ड्रॉ करना है, शोल्डर से आधे माप से चेस्ट की लाइन ड्रॉ करना है, फिर कमर की लाइन ड्रॉ करेंगे, हिप की लाइन ड्रॉ करेंगे और लेंथ ले लेंगे। अब ये ए लाइन है तो इसको हल्का सा इस तरह से क्रॉस मार्किंग करेंगे। अब ये कमर की लाइन और हिप की लाइन जो है वो अपने मेज़रमेंट के हिसाब से आप रख सकते हो। जैसे ये स्मॉल साइज़ है, इसके साढ़े बारह के शोल्डर है, तो मैंने यहाँ पे सवा छः पे चेस्ट की लाइन ली है और तेरह इंच पे इसकी कमर दी है। आप कस्टमर का जब मेज़रमेंट ले रहे हो तभी ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है और इसको लिख लेना है, तो आपको कटिंग करने में दिक्कत कभी नहीं आएगी। अगर आप मेज़र मेज़रमेंट ले रहे हो कस्टमर का तो वेस्ट लाइन और हिप लाइन जब आप लेंथ ले रहे हो तभी आपको ध्यान रखते हुए ये दोनों मेज़रमेंट ले लेना है। और ऊपर का मेज़रमेंट एडजस्ट करना पड़ेगा आर्म होल के हिसाब से। तो इसका सबसे इजी मेथड ये है कि आप जितना शोल्डर है उससे आधे माप पे पहले लाइन ड्रॉ कर ले, उसके बाद अगर उन्नीस बीस हो रहा है तो आप उसको सेट कर सकते हो। ये मैं आपको जैसे जैसे हमारी चैनल ग्रो होती जाएगी सारी चीज़ें आपको डिटेल में मैं इंशाअल्लाह बताऊंगा। तो पहले इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेना है सारी, और उसके बाद हम इसका मेज़र करेंगे।
अब यहाँ पे शोल्डर का आधा मेज़र करना है, जैसे इसके साढ़े बारह के शोल्डर है तो इस तरह से जो ऊपर का फ्रंट साइड है उस पर रख के हमें मेज़र करना है, क्योंकि बैक साइड का तो हमने मार्जिन रखा है, तो यहाँ पे सवा छः लिया है। अब यहाँ पे इसकी अपर चेस्ट की साइज़ बहुत कम है, तो आमोल का शेप देने के लिए इसको हम यहाँ पे बारह का रखेंगे, थोड़ा कम कर देंगे। तो इस तरह से भी आप जो शेप है उसको सेट कर सकते हो। इसको क्या करना है कि साढ़े बारह है तो यहाँ पे साढ़े बारह इंच रख सकते हो, लेकिन बेहतर ये होगा कि आप इसको कम कर दें, या तो साढ़े ग्यारह रख दें या तो बारह रख दें। यहाँ पे मैंने बारह रखा है। अब यहाँ पे अपर चेस्ट का मेज़र लेंगे, साढ़े उनतीस इंच की अपर चेस्ट है, तो इस तरह से ये साढ़े सात में एक जो हमारा कांपा है उसको हमें कम रखना है इस तरह से, और आधा इंच लूजिंग रखना है, आधा इंच। अब आधा इंच लूजिंग यहाँ रखेंगे तो टोटल दो इंच होगा, क्योंकि इसकी चार साइड है, फ्रंट साइड की दो और बैक साइड की दो, यानी टोटल चार साइड आधा आधा इंच होगा, तो टोटल दो इंच लूजिंग है। ये बिल्कुल नॉर्मल फिटिंग है। अगर आपके कस्टमर आपको बोल रहे हैं कि नॉर्मल फिटिंग बनाना है तो आप इस तरह से कटिंग कर सकते हो, और अगर इसमें ज़्यादा फिटिंग चाहिए तो आप उसको लूजिंग कम कर सकते हो कस्टमर के फिटिंग के हिसाब से। अब इसी तरह से चेस्ट में भी चौथा हिस्सा लेना है, इकतीस की यहाँ पे चेस्ट है, तो ये साढ़े सात पे तीस और ये इकतीस और आधा इंच इसमें लूजिंग देना है। दोस्तों चेस्ट हमेशा अपर चेस्ट से दो इंच नीचे नीचे की साइड मेज़र करनी है। हम ऊपर साइड चेस्ट मेज़र करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो अपर चेस्ट है उससे दो इंच नीचे चेस्ट को हमेशा मेज़र करना है। और कमर को भी इस तरह से चौथा हिस्सा लेंगे और यहाँ पे हम टक्स रखेंगे बैक साइड पे, तो यहाँ पे एक इंच रखेंगे। फ्रंट साइड पे टक्स नहीं आएगा, सिर्फ बैक साइड पे टक्स आएगा। तो यहाँ एक इंच रखेंगे तो इसका भी टोटल लूजिंग दो इंच ही होगा, क्योंकि फ्रंट साइड का पूरा बैक साइड का जो पूरा ये है लूजिंग है वो टक्स में चला जाएगा। तो फ्रंट साइड से एक इंच और एक इंच, यानी टोटल दो इंच ही लूजिंग कमर साइड पे भी रहेगा। अब यहाँ पे ए लाइन है तो आप हिप की साइड पे, वैसे तो मैं यहाँ पे तीन इंच लूजिंग रखता हूँ हिप पे, लेकिन आप नॉर्मल दो इंच यहाँ पे रख सकते, सॉरी यहाँ पे डेढ़ इंच रखता हूँ, तो आप इस पे दो इंच भी रख सकते हो टोटल। आप कैसे हिप का मेज़र करते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप यहाँ पे कितना लूजिंग रखना है। तो यहाँ पे मैं डेढ़ इंच लूजिंग रखता हूँ। अब ये ए लाइन है तो इसमें आप ज़्यादा फ्लेयर करने के लिए यहाँ पे इतना ए लाइन के लिए लूजिंग मायने नहीं रखता है जितना अगर फ्लेयर चाहिए, सिर्फ कमर तक ही इसका शेप बॉडी फिटिंग रहेगा, उसके बाद तो फ्लेयर आ जाएगा। अब जितना फ्लेयर आपके अकॉर्डिंग आप रख सकते हो, या तो आप हिप तक बॉडी फिटिंग दे सकते हो या तो यहाँ से इसको फ्लेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लूजिंग जितना चाहे उतना दे सकते हो। तो इस तरह से मार्किंग कर लेने के बाद सभी इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब ये लाइन ड्रॉ हो जाने के बाद इसको राउंड शेप देंगे और यहाँ से आमोल को राउंड में हम मेज़र करेंगे। यहाँ से इस तरह मेज़रमेंट मेज़र टेप रखना है इस तरह से और इसको मेज़र कर लेना है। साढ़े चौदह के इसके आमोल है। तो यहाँ पे जो आमोल का मेज़र आने के बाद इसको इस तरह से शोल्डर पे क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लेना है। तो इस तरह से आप आमोल का एडजस्ट कर सकते हो मेज़रमेंट। अब इसके बाद हम यहाँ पे डेढ़ से दो इंच आपके अकॉर्डिंग कपड़ा रखते हुए इसको हमें कटिंग कर लेना है। जिस तरह नीचे हमें फोल्ड के लिए एक्स्ट्रा नहीं रखना है क्योंकि ये इनर साइड है, तो हम इस तरह से इसको एज it is cutting कर लेंगे। और इसको यहाँ पे कपड़ा रखते हुए इसको कटिंग कर लेंगे। ऊपर की साइड आधा इंच रखेंगे, यहाँ पे आधा इंच रखेंगे सिलाई मार्जिन, और यहाँ पे डेढ़ से दो इंच रखते हुए इसको कटिंग कर लेंगे। तो ये इस तरह से मैंने कटिंग कर लिया। ऊपर की साइड आधा इंच सिलाई मार्जिन रखा है, यहाँ पे भी आधा इंच रखा है और यहाँ पे हमने डेढ़ से दो इंच रखा है। यहाँ पे कट लगा लेना है ताकि अब जब हम मेन फैब्रिक को इनर से सिलाई करेंगे तो उसकी आसानी के लिए। अब यहाँ पे जो कपड़ा कम पड़ रहा है तो इस तरह से जो ऊपर का पोर्शन है इनर का, उसको इस तरह से सेट करके इसको, इसके जो जॉइंट्स है उसको हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। तो ये हमारी इनर साइड कटिंग हो जाएगी इस तरह से। अब दोस्तों ये कटिंग हो जाने के बाद जो ये टक्स का मार्किंग है तो ये हमारी फ्रंट साइड है, तो टक्स का मार्किंग हमें बैक साइड पे उठा लेना है मार्कर की मदद से। तो ये इस तरह से ही मैंने इसको निशान को उठा लिया है। हम इसको ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पे नौ इंच का इस तरह से रख के नौ इंच का टक्स हम यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे। तो ये नौ इंच का मैंने टक्स मार्किंग कर लिया। अब इसको हम दूसरी साइड उठा लेंगे इस मार्किंग को, और जो साइड का मार्किंग है उसको भी हम इस तरह से ये कार्बन पेपर की मदद से इसकी मार्किंग को हम उठा लेंगे ताकि सिलाई करते वक्त हमको आसानी रहे। अब दोस्तों ये मार्किंग मैंने इस तरह से दूसरी साइड ले लिया है। अब यहाँ पे हम इस आर्मोल का जो मेज़र है उसको मेज़र करके कटिंग कर लेंगे। इसकी वीडियो मैंने अलग से बनाई हुई है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप देख सकते हो। इसकी लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूँगा। और यहाँ पे भी टक्स का मार्किंग उठा लिया है मैंने। तो ये हमारा इनर साइड कटिंग हो चुका है। अब इसको हम रख के मेन फैब्रिक को कटिंग कर लेंगे। दोस्तों तो ये हमारा मेन फैब्रिक है। अब इसको अच्छे से प्रेस कर लेना है सबसे पहले तो। उसके बाद इसको मैंने ये सिंगल फोल्ड इस तरह से पूरा कपड़ा सेट कर दिया है। पूरा जितना था वो उसको हमें सिंगल फोल्ड करना है। ए लाइन जब भी आप कटिंग कर रहे हो तो पूरा कपड़ा ले लेना है इस तरह से। अब इसके ऊपर हम इनर को रखेंगे और इसको जिस जैसा हमने इनर कटिंग किया था वैसे ही इसको हम कटिंग कर लेंगे मेन फैब्रिक को भी। तो इस तरह से ये मेन फैब्रिक मैंने कटिंग कर लिया है। यहाँ पे फोल्ड के लिए कपड़ा रखा है, आप अपना अकॉर्डिंग रख सकते हो, डेढ़ से दो इंच जितना आपको सूटेबल है आप रख सकते हो। मैंने यहाँ तकरीबन एक से सवा एक इंच तक रखा है और साइड पे भी एज इट इज़ कटिंग कर लिया है जैसा मैंने इनर रखा था। और यहाँ पे आपका नेक मेज़र करके अपना अकॉर्डिंग नेक कटिंग कर लेना है। अब यहाँ पे एक चीज़ समझनी है कि आपको अगर ज़्यादा फ्लेयर चाहिए घेर तो आप इसको यहाँ से अलग रख सकते हो, यानी इनर से। तो इसको कैसे कटिंग करना है कि मान लो कि अगर यहाँ से अलग रखना है हमें, जो मेन फैब्रिक का जो लेयर है, मेन फैब्रिक का जो घेर है उसको अलग रखना है अस्तर से, तो यहाँ से हमें इस तरह से एक्स्ट्रा कटिंग करना है। अगर ज़्यादा घेर चाहिए तो इसको एक्स्ट्रा, इनर साइड तो इतनी ही रहेगी, लेकिन जो मेन फैब्रिक है उसको यहाँ से एक्स्ट्रा कटिंग करना है। और यहाँ पे कट लगा लेना है, जैसे हमने यहाँ कट लगाया है सहूलत के लिए, तो आप यहाँ पे कट लगा लें ताकि आपको पता चले कि यहाँ से हमें इसको अलग करना है। तो आप इस तरह से कटिंग कर सकते हो अगर आपको ज़्यादा फ्लेयर चाहिए तो। मुझे ये नॉर्मल ए लाइन बनाना है तो इस तरह से मैंने जितना इनर लिया है उतना ही मेन फैब्रिक भी इस तरह से ले लिया है। तो इस तरह से हम पहले फ्रंट साइड कटिंग करेंगे, तो इस तरह से कटिंग कर लेना है। अब इसी तरह से हमें बैक साइड भी कटिंग करना है। तो इस तरह से बैक साइड भी मैंने कटिंग कर ली है। दोस्तों आप लोगों को एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग हमारी वीडियोस देख रहे हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर लें। तो इस तरह से हम बैक साइड कटिंग करेंगे। तो हमारी फ्रंट और बैक कटिंग हो चुकी है। अब हम इसकी स्लीव कटिंग करेंगे। दोस्तों स्लीव के लिए हमें इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है। पूरा कपड़ा ले लिया है इसको और इसको डबल फोल्ड किया है। इसमें से दो स्लीव निकलेगी हमारी, तो एक ही साथ इसको कटिंग होगी। तो इस तरह से डबल फोल्ड कर ले। अब यहाँ पे हम फुग्गी स्लीव, बलून स्लीव कटिंग करेंगे और CUFF के साथ। तो उसको कैसे कटिंग करना है, तो पहले इस तरह से फैब्रिक को सेट करके प्रेस कर ले और फिर हम इसका मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले फैब्रिक सेट करने के बाद इस तरह से आर्महोल हमें शेप से ड्रॉ कर लेना है। अब यहाँ पे आपका जितना भी आर्महोल का मेज़रमेंट है, जैसे यहाँ पे साढ़े चौदह इंच का आर्महोल है, तो ये इतना पोर्शन मैंने एक्स्ट्रा दिया है। अगर आपको प्लीट्स ज़्यादा चाहिए तो आप यहाँ पे जॉइंट्स लगा के, या फैब्रिक आपके पास ज़्यादा है तो आप उस तरह से यहाँ पे एक्स्ट्रा ले सकते हो प्लीट्स के लिए। अब यहाँ पे मेरे पास इतना ही फैब्रिक बचा है तो मैं इसमें ही सेटिंग करूँगा। तो इतना मैंने एक्स्ट्रा दिया है प्लीट्स के लिए। तो इस तरह से पहले शेप दे देना है आर्महोल का, हल्का सा, बहुत ज़्यादा डीप नहीं करना है क्योंकि हम बलून स्लीव बनाएंगे।
अब उसके बाद इसमें क्या करना है कि लेंथ लेनी है। अब इसकी लेंथ ट्वेंटी वन इक्कीस की है, लेकिन जब भी आप कोई बलून स्लीव बना रहे हो तो उसमें एक इंच प्लस करना है। फुग्गी स्लीव में एक इंच प्लस करना है। इक्कीस इंच की लेंथ है इसकी, तो हम इसकी बाईस इंच की रखेंगे। अब यहाँ पे साढ़े तीन इंच के हम CUFF बनाएंगे, तो इतना हमें इसको कट करना है क्योंकि यहाँ पे हम CUFF लगाएंगे। तो लेंथ पहले ले लेनी है हमें, इसको इजी करने के लिए एक इंच प्लस करके लेंथ लेनी है। फिर यहाँ से साढ़े तीन इंच जितना भी आपको CUFF रखना है, तीन इंच रखना है, चार इंच रखना है, तो उतना हम इसको माइनस करेंगे। फिर यहाँ पे इसकी लाइन ड्रॉ करके पूरा कपड़ा ले लेंगे और इसको फिर कटिंग कर लेंगे। इतना सिलाई मार्जिन का कपड़ा रखते हुए ऊपर आधा इंच रखेंगे और यहाँ पे आधा इंच रखेंगे सिलाई मार्जिन और फिर इसको कट कर लेंगे। तो ये इस तरह से मैंने इसको कटिंग कर ली है। यहाँ पे आधा इंच लूजिंग रख, सिलाई मार्जिन रखा है और यहाँ पे भी। अब यहाँ पे सेंटर कट लगाएंगे, यहाँ पे कट लगाएंगे साइड का। अब इसको दो लेयर इस तरह से हटा के फ्रंट साइड का आमोल कटिंग करेंगे। हल्का सा कट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना। और यहाँ पे कट लगा लेंगे तो ये फ्रंट साइड हो जाएगी स्लीव की। तो इस तरह से ये हमारी स्लीव भी कटिंग हो जाएगी। तो दोस्तों हमारे ड्रेस का कटिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, ये फ्रंट और बैक। अब इसकी स्टिचिंग की वीडियो इसके बाद वाली video में हम अपलोड करूँगा। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो ज़रूर लाइक करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.